Hello everyone, welcome to the world of stories रागयों, फिर जम आप लोगे सामने एक और नया real supernatural experience लेकर शैतानी हम सब लोगों के nature में होती है, हमने कभी न कभी, कहीं न कहीं, किसी न किसी के साथ, कोई न कोई शैतानी जरूर की है लेकिन क्या हो, तो आप जो शैतानी किसी और के साथ कर रहे हैं, वो ही शैतानी, एक असली शैतान आपके साथ कर ले लगे यहाँ कुछ ऐसा ही हो हमारे आज के experience में, जो की है, कोटा के ही एक जेई एक एस्परेंट का real experience वो अभी भी कोटा में है, अपनी जेई के तयारी को परस्यू कर रहे हैं, लेकिन यह उनके साथ हुआ था लास्ट इयर, जब यह अपने होस्टल में थी, तो कहानी हों आगे बड़े उससे पहले, अगर आपके पास बेज़े कोई real experience है, तो आप हम आपके साथ शेयर कर सकते हैं, मेरी Gmail ID, बिच इस क्योंकि यह दोनों जब आये थे, इनके साथ इनके parents भी थे और यह आपस में मिले थे, जो पिया के parents थे, उन्होंने सोनाक्षी की admission की process के दौरान बहुत help की थी, तो इन दोनों के families के थोड़ा एक दू दिन साथ में रहे थे, तो अच्छा bonding बन गया था, और दूसरा क्या ह तो इनका जो हॉस्टल था, उसमें पिया और सुनाक्षी का room आमने सामने था, बगल में एक और room था और आगे जाकर corridor में ही स्वीटी और संजना जनकी और दो दोस्त थे, उनका room था, पिया और सुनाक्षी इन दोनों का batch भी सेम था, तो यह दोनों साथ में classes जाया करते थे और जैसा कि उसकी मदर ने कहा था कि तुम पिया के साथ सोना, तो जब से यह लोग hostel में shift हुए थे, सुनाक्षी कभी भी अपने room में नहीं सोई, इनको करीबन 20-25 दिन हो चुके थे, यह पिया के साथ ही उसके room में सोया करती थी, और आप जानते हैं जब रूम partners बन जाते ह और जादा अच्छी हो जाती है, अब घर वाले तो इनको छोड़के जा चुके थे, classes वगए इनको शुरू हो गई थी, लेगिन शुरूआत में क्या होता है, बिल्कुल चिल माहौल होता है, अच्छा पहली बार अब आप घर से बाहर निकले हो, हॉस्टल में हो, फुल फ् अच्छी बोलती है, यार एक काम करते हैं, स्वीटी और संजना को डगाते हैं, तो बोलती है, बोलती है, मेरे साथ चल, हम चलेंगे और उनका गेट नौक करके भाग जाएंगे, तो उन्होंने क्या कि रात के करीबन एक या डिड़ वज रहे थे, और चुप चाप सी ते द तो ये इंशूर कर ले नोंने कि वो दोनों ये ना सूचे हैं, कि इन दोनों ने ये काम किया है, अब पहली रात जब प्लान सक्सेस्फिल हुआ, तो सोनाक्षी दिमाग में थोड़ा अलग लेवल आया, उसने क्या किया, यूट्यूब से एक पायल के बजनी की आवाज, ज चलने की और जैसी आवाजें उनका गेट नॉक किया, और इसके बाद वो पायल के आवाज को लिखा, आप समझें, आप रात को सो रहे हैं, या बैठे हुए पढ़ रहे हैं, आपके गेट के बाहर पायल के चलने के अवाज़र गेट नॉक करें, तो क्या आप गेट इस तरह से, अल्मोस्ट हर दिन उन दोनों को परेशान करते थे, लेकिन चोरी कब तक छुपेगी, एक दिन यह सब बैठे हुए थे, और ऐसे ही स्वीटी जो थी, उसनाक्षी का फोन चेक कर रहे थे, उसमें देखा, कि उसके फोन, अच्या क्या करते थे न, एक जना नॉक करता था और दूसरा वीडियो बनाता था, तो वीडियो उसके अंदर पड़े हुए थे, तो स्वीटी ने वीडियो देख लिये, और उसके बहुते तो तुम लोग थे, जो हम लोग को डराया कर दे और उस दिन के बात से इनकी यह वाली चलारत थी, वो खर्त्म हो चुकी और अपने रूम में रह सकती हैं, अब मैं अपने रोम में में शे Apa हां कोई दिक्कतता हैं पढ़ेंığın के साथ में ही, बने साथ में मैं सोने जाया करूंगा, से आफुझाल थीक है बहुत गंदी बद्बू आ रही थी उसको वो लेटते ही वापस उट गई उसने देखा तो रूम में और कहीं बद्बू ने थी उस बेड़ के उपर बहुत गंदी बद्बू आ रही थी वो फटाफट से वापस पिया के पास गई उसको बलाके लेकर रही है और मैंसी वार्डन को बुलके तेरा बेड चेंज करवा लेना तो स्मेल हो गयरा काईशु हो जाएगा फिर वापसा रहना होती हाँ आरी करना पड़ेगा तो अगले दिन सुबह होते ही वह वार्डन के पास गई वार्डन से उसने बुला कि मेरे बेड पे इस तरह से बद्बू आ रही ठीक है चुप-चाप रहो कोई बेड चींज नहीं होगा सब ठीक है ठीक है ठीक है पानी हो सकता है कहीं और सा स्मेल आ रही हो फिर से कोंचीं गई रात को वापस सोने आई जैसे बेड पे लेटी वापस उसको बद्बू आए अब रात को एक बज़े दो बज़े वार्डन और सुनाक्षी ने डिसकस किया कि या एक काम करते तो अपना रूम चेंज कर ले, अब दिकत यह थी कि रूम वोस्टल में और बेखाली नहीं था, जस्ट सुनाक्षी के पास में एक रूम था, जो कि मेंटेंड नहीं था, बंद भी था, और उन्होंने देखा तो अजीब सा ह तो पिरानों बहुता है तो रही है तो अधिन गए ने पास वाला तो यह तो चेंज करना ना थो रही है। तो उसने मना कर दिया कि नहीं रूम चेंज नहीं होगा तो बहुत जिद करके उसने वार्डन को मनाया और उसने उसको रूम अलॉट कर दिया अब रूम जो उसको अलॉट हुआ उसके साफसफाई करवा दिया वार्डन ने उसके बाद वो अपना सामान लेकर उस रूम में गई तो जो पहली बार वो उस रूम में गई तो उस रूम में एंटर करते ही सुनाक्षी को फील हुआ बहुत बढ़ी आड़ वाला टेंपरिच difference मैं आपको बता दूँ कि में जून में कोटा इस लाइक फर्नेस यहां का टेंपर्चर 44 45 इवन कभी 46 47 तक भी पहुँच जाता है बहुत गर्मी होती है ठीक है सभी होस्टल रूम में एसी लगेवे होते हैं लेकिन यह जो रूम था इस रूम में ना कोई पंखा चल रहा था ना एसी जैसे अंदर कदम रखा उसको ठंडी ठंडा है सास हुआ था किसी ने रूम में एसी चला के छोड़ दिया हो उसको बहुत अचला पर लोग इतना ठंडा अच्छी बेड वाद गे रहा था हो सबकुछ लगा हुआ था अराम से बेड़ पे जाकर वो बैठी बेड जब बैठी तो बेड पे बहुत अच्छा ठंडा सा उसको एसास हुआ उसको प्रूम देख हो सकता है कि रूम का स्ट्रक्चर यह ऐसा हो के ठंडा रहता है लेकर ब आपको बतायाता हूं ये जो होस्टल था ये चार फ्लोर का होस्टल था फोर्थ फ्लोर पर ही इसका रूम था इनके होस्टल के साइड में सडक जा रही थी जिससे सीधी धूप इस रूम पर बढ़ा करती थी मतलब आर्किटेक्ट्चर वाइस ऐसा कुछ नहीं था कि वह रू वह अपने रूम में वापस सोने आती है तो रूम में आते हैं बिल्कुल आप यह मानला राजस्तान से सीधा चम्मु कश्मीर या फिर शिम्ला पहुंच गई है बढ़िया वह आती है बेट पर लेटते और बेट पर लेटते तो इसमानों जन्नत आ गई हो बिल्कुल थंड 45 डिग्री की घर्मी में अगर आपको 20 डिग्री सल्सियस के ठंडे बेट पर सोने को मिल जाए तो आप सोच सकते हैं आपकी बॉड़ी को कितना आरा मिलेगा तो आके लेटी और लेटते उसे बढ़ा बिल्कुल ठंडे का एहसास हुआ जनरली उसको कुछ हेल्थ इशू था सुबर्ट के उसने सोचा कि आज में इतनी जल्दी सू कैसे गया और इतनी लंबी गहरी नहीं तो सो लगई हो सकता है कल के शिफ्टिंग हो थक गई हो इसलिए उसके साथ ऐसा हो उसने चीजों के ओपर ध्यान नहीं दिया अब उसका यही डेली शीडियूल ता उस अब भी रहता था ठंदा रहता था लेकर अब जो वह सोती थी तो उसको अजीव जीब से सपने आते थे इसको पहले कभी नहीं जब से वह आई है इसको सपनों में कई बार इसको पिताजी से नाइफ लेके खड़े हुए हैं उसकी मम्मी उसे देखा जिनके चेहरे के ओपर खू अपने रूम में आई रूम में आकर वह एकर बैट पर लेट गई और बस उसकी आँख लगी थी शायद कि तब ही उसकी वापस बंतude कर्ते हैं एक रिए लेड़ जाती है उसके बाद दोबार उसको वावाज नहीं आई, उसे लगा कि हो सकता है, मन का वहम हो, आजकल सपने भी ऐसे आते रहते हैं, पता नहीं क्या चल रहा है, और इस चीज को इग्नूर करके वो सोगी, नेक्स्ट वो उठे, उसने सूचा रात के वारे में, फिर वो पिया के पास पिया के रात को ऐसा होगा, तुम दूसरे साथ मजाग कर लिया होगा, इतना सीरियस क्यों हो रही हो, तो बलते हैं, बड़े अजीब से सपने भी आ रहे हैं तो कुछ नहीं है, ठीक है, थोड़ा क्या वर्कलोड बढ़ गया, पढ़ाई का तो स्ट्रेस हो रहा है, थोड़ पिया के रही है, फिर वो क्लास लास गई, अज शाम को आई, तो इस बार के उसको थोड़ा बैकलोग इखटा हो गया था, तो उसने ठान ले था कि आज में अपना बैकलोग कवर करूंगे, तो पिया के रूम से करीब साड़े ग्यारा बारा के असपास अपने रूम में आ पहुँचे, उसको एग्जाक टाइम याब था कि तीन जस्ट बजने ही वाले थे, वो लेटी और क्योंको थक गई थी तो लेटते उसको नीद आ गई, लेकिन थोड़े देर बात उसकी आँख खुलती है, तो जैसे उसकी फुस्फफ़चाने की आवाज इस पार खिड़क जैसे वो घूमी घूमते आवाज बिकदम से बंद हो गई, बड़ बड़ा के उट गई, उसने पूरा रूम चेक किया, विंडो खोली, गेट खोला, आसपास गैलरी में चेक किया, हिम्मत वाली थी, कोई और होता तो शायद गेट खोलने की हिम्मत नहीं करता, उससे लग कोई नहीं को इससे मजाग कर रहा है, बड़ी कैसे पॉसिबल है, उसने सूचा कि रूम बंद है, खिड़की भी बंद है, आवाज मेरे कान के बिलकुल पास मेरे थी, वो घबरा तो गई थी, खैर, जैसे दैसे उसने रात निकाली, और सुबह होते ही उसने अपनी मम्मी को फोन के और बताया, कि ममा ऐसा ऐसा मेरे साथ हो रहा है, तीन-चर दिन से अजीव जीव सपने आ रहे हैं, और मुझे अपने रूम में किसी के फुस-फुसाने की आवाज आती, इसको में बोलती ही, तुम पागल हो, गर्स ऑस्टल मे रह रहे हैं, तो गोलती है, तुम से ठीक लगा, तो उस दिन शाम को ही उसने हनमान चलिसा खरीद ली, रात को पढ़के हनमान चलिसा वो सोई अपने बेड तकी की नीचे रखके, तो उस दिन ऐसा कुछ भी नहीं हो, उसको उटके वो फ्रेश वेश होके बाहर निकली बेड में रूम में वापस आई, तो बाद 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 तो पीया ने बोला, तुम इसको इतना सीरिस कह ले री है, तुमने भी तो स्वीटी और संजना को पाहिल की आवास से डरा है था, वो सकता है, वो तुम को डरा रहा हो, और तुम को डरा हो, हो सकता है, अब फिर से वो अपना रूम में आई, तो पूजा पार्थ करती थी तो उसने अपना रूम में धूप चलाई अब यहां पर एक इंसिनेट हो रहा था कि जैसे वह धूप जलाती तो अपने बंद हो जाती अब बताए इस रूम का टमचर पहले भूट फेले ठंडा रहा करता था ना इसमें इसमें चल रहा था ना पंखा न भी बाकनी के तरफ खुलती थी जो कॉमन बाकनी होती उस पर जो हॉस्टल कि थी जो तीन रूम gemaakt साथ होता है in common balcony वैसे और थूप जलारी थी उसको समझें तरही सब क्या हो रहा है, उसके इस पर ध्यान ने दिया, वो उसको रखके और फिर अपना क्लास वगरा चली गई अब ये बात क्लास जब चल रही तो उसने पिया को पते, उसने पिया से बोला कि आज सुबह ना जब धूप जला रही थी अपने रूम के अंदर, तो धूप बार बार बुझ रही थी, मुझे लगता है कुछ ना को जो रूम में चक्कर है, पिया उसके बात सुनके बोलती, तुम पागल, तुम साइंस की स्टोट होकर ये कैसी वकवास बाते कर रही हो, बैए देखो, तुमने भी तो संजना और स्वीटी के साथ मजाग किया था, तो सहुर सकता है कि तुमारे साथ भी मजाग कर रहा हो, और तुम फाल्तो ही चीज़ों को इमेजन कर रही हो, तो उ उसके साथ बहुत जादा उस रूम के अंदर नहीं रही थी, तो सोनाक्षी न उसके कहा कि एक काम करते हैं, तुझे लगता ना कुछ भी नहीं है, तुबलती है, तुम एक काम कर, आज तु मेरे रूम में सो और मैं ते रूम में सो जाओंगा, तो पर उसकी बात सपका गए मैं ते रूम में क्यों सो जाओंगी, तो सोनाक्षी को गलत प्रूफ करने के लिए पिया तयार हो गए उसकी रूम में सोने के लिए, तो आज की रात यही हुआ, सोनाक्षी सोई पिया के रूम में, और पिया ही सोनाक्षी के रूम में, और वही राती करीवें 11 बच चुके वह वाक्य में वो टमचे डिफरेंस फील हुआ था बाहर गर्मी थी और अंदर से किसी ने बढ़िया 15-16 दीड इवर से इस इसी चला रहा हुआ बढ़ी थंडा हो रहा हुआ वह आई उसने रूम कछे से देखा उससे कुछ फील नहीं हुआ वह जाकर बेट पर बैठी तो वह भी बिल्कुल ठंडा का एहसास उससे भी बेट पर वहाँ से लगा है कितना ठंडा बेट है इस पर सोने में दो मज़ा आएगा तो वो थोड़ा अपना काम बाम करके और बेट पर सो गई अब जैसे वह सोई इसको गहरी नियंद लगई बेट बहुत थंडा रहा और फिर अ कान में कुछ फुस फुस आ रहा है वो भी पीछे घूमी देखा कोई नहीं था और घबरा के उठ गई और उठके सीधा ओ गेट खुल के भागी अपने रूम में सोनाक्षी अब जाके अपना गेट नॉक किया सोनाक्षी को ठाया और बोली यार तू बिल्कुल सही कह रहे तो बोली देखा मैंने उससे कहा था अब तुझे पता चला ना तो बुलती है तो बिल्कुल सही बुल रहे उसके बाद उस रूम में नहीं गए दोनों फ्रेंड पिया की रूम में ही सो गई हो सुबह उठी अपने रूम में आई सुबह कुछ भी उसको डर या ऐसे कुछी है उसे आप किसी पेज को पकड़ कर ऐसे क्रश कर देते हो है ना ऐसे ही क्रश्ट फॉर्म में हनुमान चल से नीचे पड़ी हुई है उसे अच्छे से आद अपने रूम को लॉक करके गई थी और रूम के अंदर कोई नहीं आ सकता था फिर हनुमान चल से किसने क्रश करके यह सब सारी डॉट्स करने के बाद सुनाक्षी को यह तो समझ में आ गया था कि इस रूम में कुछ ना कुछ गड़ बढ़ है कोई ना कोई नेगेटिव एनर्जी तो यहां पर है अब उसको फिगर आउट करना होगा कि वाके में सब कुछ सच है या फिर कोई उसके साथ श उसके शब्द जो थे ना वो जंबल हुडते तो जैसे वह अनमानचल साथ लाइन बोलती तो लाइन के जो वर्ड्स इधर दुर भाग रहते जो बोलना था वो नहीं बोलके वो कुछ और बोल रही थी ऐसा लग रहा था कि कोई जबरदस्ती उसके मूँ से वर्ड्स को भा दिया तक उसको बहर से कोई आवास नहीं आ यह वह लेटी थी उसको नीद नहीं आ रही थी और फिर उसको उस गद्दे में से आवाज आ देए प्र वह विश्वास था अपने उपर भी और हनवान चीचाल साहिक उपर भी तो पस वह सोचे जा रही थी कि क्या चल रहा ह क्या चल रहा है, इसी क्या चीज है, क्या नहीं है, कहां फस गई हूँ मैं आके, बहुत परिशान सी हो रही हूँ, फिर उसका ख्याल आया उसको पिया का, क्यार मैंने पिया को भी यहाँ पर सुला दिया, कहीं उसके साथ कुछ बढ़ बढ़ ना हो जाए, मेरे पास तो फिर और उसनों से पुछा थो ठीक है, तो उसने बना हाँ मैं बिलकुल ठीक हूँ, लेकिन अक्चले पिया ठीक नहीं थी, जिस दिन से पिया सुनाक्षी के रूम में सोई थी, उस दिन से उसके साथ कुछ कुछ चीजें होना शुरू हो गई थी, लेकिन वो बात इं उसने सुन उसको लगा वो ठीक तो है ना तो गई उसका गेट नॉक किया गेट खुला और सामने उसके पिया कड़ी थी लिक्राइस लगा था कि वो पिया ही नहीं कोई और ही इंसान है उसके आखों में देखा और पूचा तुम ठीक हो ना तो इसने अपनी गरदन ऐसे की और उसका खट गई और सोचने लगी कि पिया की हालत कैसी हुई है उसने एक और चीज़ वहाँ पर नोटिस की जब पिया ने गेट खोला था तो उसका जो कमरा तो बिलकुल अंधेर घुप हो रहा था जितनी रात हो गई उससे भी कहीं ज़्यादा उसके रूम में अंधेर रहता मलब सिर बिलकुल पंखा बन एसी बन लेकिं कमरा बहुत ठंड हो रहा था बिलकुल वैसा ही जैसा सोनाक्षी की रूम में हुआ करता था उसको लगा कुछ नहीं कुछ गड़बड है क्योंकि जब से पिया यहां से सोके गई थी सोनाक्षी का जो रूम था वह अब नॉर्मल टेंप पता नहीं कितने दिनों में फोन किया और एक दिन हमने उसको फोन किया तो उसने हां नहीं बोलके फोन रख दिया उसने फोन कट नहीं किया था हमने फोन चाल लोकर सुना तो हमें किसी के फुस फुसाने की आवाज आ रही थी कुछ ऐसा लग रहता है कि फोन में अपना मू आप देखे फून रख देती है, तुम बताओ बेटा वो ठीक तो है, बोलते हैं आंटे आप चिंता मत करो, ऐसे तो ठीक ही है, मैं तो बस पूछ रही थी आप से, अब सुनाक्षी को और कोई नजर नहीं आया, तो वो पहुंची स्वीटी और संजना के पास, और उसने उनको यह सारी बात पताए, तो बहुद्वन ने उसको मजाग मनने लगी, बोलते हैं तुम पहले हमको डरा आरही थी, अब तुम पीर का नाम लेकर वापस हमको डराने आ आ गए हो, तो बोलती है, नहीं है मैं तुमसे मजाग नहीं कर रही हूं, ऐसे प्लान करते हैं, मैं पिच् अपने डेविल खाना खा रहते हैं, उदर से पिछे स्वीटी और संजना पिया के रूम का गेट खुल के अंदर जाते हैं, ये इधर वो अंदर जाते हैं, तो देखते हैं कि रूम भूँ ठंडा हो रखा है, बिल्कुल अलगी टेम्चर यहा का था, और बिल्कुल डार खुल रखा था रूम और जैसे हो गेट खोल के अंदर गुसे इधर नीचे मैस में जो आप सुर्थ फ्लोर पर रूम था और नीचे ग्राउंड फ्लोर पर मैस पर बैट हुए थी और गेट खुलते हो यह गड़न उठाती और बुलती है सोनक्षी को देखके किसने किया तो बुलते सीधा वो सीधें चड़ना शुरू गई उसना फटाफट से स्वीट और संजना को कॉल किया और बोला कि भाग वहां से और वो दोनों वहां से गेट लॉक करके भाग गये और सीधी बहां पर पीव पहुंची उसने अपना गेट खोला और अंदर जा गेट को बंद कर लिया यह काफी था यह प्रूफ करने के लिए सोनाक्षी को कि इसके साथ कुछ ना कुछ तो चल रहा है वो स्वीटी के पास गई और उससे पूछा कि क्या देखा तुमने लोग तो बोलते कि तू जो कह रहे तो बिल्कुल सही है हम उसके रूम में घुसे उसने रूम में उनको फोन के और उनको बोला कि आंटी आप जिजनल सकते हैं पर आजाए ऐसे सी बात है तो उसके जो मम्मी थी वो उनकी जो कुल पंडित थे उनको साथ लेकर वास निगले अभी उनको आने में करीब दो दिन तो लगते ही क्योंकि बिहार से वो उनको लेकर आए गाड़ी ट्रेंट टिकेट सब कुछ तो दो तेन दिन तक उसने पिया को कुछ नहीं कहा विए को नौर्मल देश से कुछ भी नहीं हुआ है लेकिन वह अब्सर्व कर रही थी वह हर टाइम पर पिया के वाच रखा करती थी नज़र रखा करती थी वह देख रही थी कि वह पिया जिस मिलकर उन्हें दोनों को सब कुछ बताया आने के बाद पंडे जी वह हॉस्टल में आये उन्होंने पूरा फ्लोर खाली करवाया यह जितने में लड़के आ रहती थी वह सब वार्डन के पास जाके नीचे स्पेर रूम था उसके इंदर रही और फिर उस फ्लोर का पंडे जी ने बोला कि अब सब कुछ ठीक है अब तुम लोग वापस है यहां पर रह सकते हो लेकिन पिया की मम्मी ने उसको छोड़ना ठीक नी समझा वह उसको अपने साथ ले गई लेकिन सवनाक्षी को यह लगा कि पिया अब भी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है क्यों उसे कुछ न कुछ लोचा लगा लेकिन वैसे वो ठीक थी बस अब वो उर्दू के बड़ यूज करती थी उसके बाद दो चार दिन के बाद ही सोनाक्षी ने भी वहां से रूम खाली कर दिया लेकिन आज भी जब भी वो पिया को कॉल करती है तो फोन उठते ही वो उससे अ ना सरफ चिकन का ओडर पिया ने उस होस्टल के पास में कोई एक पालतू जानवर था मेभी बिल्ली कुटा या कुछ और तोता चिडिया कुछ भी हो सकता है उसको भी मार के खा गई थी सोनाक्षी अभी भी कोटा में है और अपनी जेई के त्यारी कर रही है यह उनका ट्र कि किसी और को उसने एक भूत बन के डरानी कोशिश की लेकिन उसे नहीं पता था समय का चकर घूमता है और वो घूमकर उसी के पास आ गया लेकिन उसका ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था लेकिन उसकी एक गलती की वज़े से सरफ यह प्रूव करने की वज़े से पिया के साथ प्रॉब्लम्स हुई और शायद वन प्रॉब्लम्स से आज भी सफर कर रही है आपको क्या लगता है इस अंसुल जी कहानी में कौन है जो वो एंटिटी जो पिया के साथ है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताए हम लोग मिलते है अपने अगली कहानी में तब तक के ल फिराविंग और शायच वहा ऑफ लिसनिए